ये आपका Financial Accounting यानी कि वित्तीय लेखांकन का प्रीवियस ईयर पेपर है जो Bcom 1st year में है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको Financial Accounting में कुछ प्रीवियस ईयर पेपर के माध्यम से जो अभी लेटेस्ट पेपर है, अभी हाल ही में यूनिवर्सिटियों में बिल्कुल ताज़ा और फ्रेश पेपर दिखाऊंगा। साथ ही साथ मैं ये बताऊंगा पूरे पाँच साल के Financial Accounting का प्रीवियस का एनालिसिस करने के बाद आज मैं इनके आए हुए क्वेश्चनों में क्या पाँच साल उनका एग्जामिनर इंपॉर्टेंस दिया, क्या आपके एग्जाम में आ सकता है, आपको स्टडी कहाँ करना है, कैसे करना है। Financial Accounting में मैं 80 प्लस सोर्सेस आज इस वीडियो में डिस्कस कर दूंगा। जो भी स्टूडेंट आज इस वीडियो को कवर कर लेगा उसका Financial Accounting में 80 प्लस स्कोर आसानी से आ जाएंगे। लेकिन कुछ स्टडी सोर्सेस हैं उनको ज़रूर फॉलो करना, कोई बातों को हमारे स्किप मत करना ताकि उसका बेनिफिट आप डायरेक्ट एग्जाम में पा सकें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि पहला क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, पहला न्यूमेरिकल के साथ थ्योरी क्वेश्चन हो, होगा आपके साथ। कुछ ही क्वेश्चन ऐसे होंगे जहां पे न्यूमेरिकल के साथ ऑप्शनल में थ्योरी नहीं होंगे, तो जिनके न्यूमेरिकल वीक है थोड़ा एक दो क्वेश्चन में प्रॉब्लम होगी, बाकी सारे न्यूमेरिकल के साथ थ्योरेटिकल क्वेश्चन होंगे। इस डाउट को ना लेके चलें। पहला क्वेश्चन है, एक डेबिट को समतुल्य क्रेडिट और एक क्रेडिट को समतुल्य डेबिट की आवश्यकता होती है। इस कथन के संदर्भ में दो जो हमारी दोहरा लेखा प्रणाली होती है उसकी डेफिनेशन पूछ रहा है और उसके लाभ और विशेषता के बारे में पूछ रहा है। डेबिट क्रेडिट तो आपने बहुत ही अच्छी तरीके से मालूम ही होगा क्योंकि आप bcom कर रहे हैं तो इसके बारे में अच्छा अनुभव आपको होगा। तो दोहरा लेखा प्रणाली भी अच्छा टॉपिक्स है, अच्छा टाइटल्स भी है, इसका आप लिखना होगा तो आप काफ़ी सारी चीज़ें इसके बारे में आप लिख सकते हैं। थोड़ा बुक से एक दो बार रिवीजन कर लें अच्छा से। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में थ्री टाइम रिपीट किया गया था एग्जामिनर के द्वारा दो हज़ार इक्कीस, इक्कीस और तेईस और चौबीस में फिर से रिपीट किया गया है। तीन टाइम थ्री टाइम रिपीटेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट, आप रेड मार्क करके लिख लें। और जिनके न्यूमेरिकल अच्छे हैं इस न्यूमेरिकल को आप सॉल्व करने की कोशिश करें। जहाँ भी प्रॉब्लम हो, डाउट हो, उसको बुक उठाइए और एग्जाम्पल देखें, वहाँ से आसानी से क्वेश्चन सॉल्व आउट हो जाएंगे। अगर आपके न्यूमेरिकल पोर्शन अच्छे नहीं हैं तो कुछ वीडियो सोर्सेस मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा जहां से आप न्यूमेरिकल भी कवर कर सकते हैं। बाकी थ्योरेटिकल के लिए भी बात करूंगा जिसको पढ़ के आप अपने एग्जाम में अच्छे स्कोर कर सकते हैं। उससे पहले अभी ताज़े पेपर और सही डायरेक्शन को देख लेते हैं ताकि आपको ये रूबरू हो सके कि जिन क्वेश्चन को आप स्टडी कर रहे हैं क्या एक्चुअल में आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन है आपका, जो हमारी त्रुटियां होती हैं यानी गलतियां होती हैं उनको संशोधन, मतलब उस संशोधन के लिए उनकी डेफिनेशन पूछा जा सकता है या इसका लाभ पूछा जा सकता है। एग्जामिनर इस क्वेश्चन को घुमा के त्रुटि संशोधन को अभिप्राय या इसके बारे में पूछ सकता है, कुछ ऐसा क्वेश्चन को घुमा के पूछेगा। सिर्फ ये जो है इस बार पूछा गया है, ये क्वेश्चन ओनली एक बार आया है, इस बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप एक बार देख लें। नेक्स्ट है आपका अथवा में न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल आप सॉल्व कर सकते हैं।
आपका यूनिट थर्ड है। मैं बोला जितने भी यूनिट के क्वेश्चन आपको दिखाए जा रहे हैं लगभग सबके साथ न्यूमेरिकल के साथ थ्योरी आ रहे हैं, तो जिनके न्यूमेरिकल वीक हैं उनको एक दो क्वेश्चन ऐसा मिलेगा जहां पे थ्योरी पोर्शन अथवा में नहीं होगा, नहीं आपको थ्योरी भी मिल जाएगा, तो आप न्यूमेरिकल स्किप कर सकते हैं उन स्टूडेंट के लिए जिनका एग्ज़ाम अभी रिसेंटली लगा हुआ है और टाइम बहुत कम है। पहल इसमें यूनिट थर्ड में पहला क्वेश्चन है जो आपका गुप्त संचय होता है उसकी डेफिनेशन आ सकती है और उसको कैसे बनाया जाता है और उसकी हानियाँ पूछ सकता है एग्जामिनर। एक क्वेश्चन आपका 2022 और 24 में एग्जामिनर दो टाइम ये क्वेश्चन को पूछा था। फ्रेंड्स अगर आप bcom कर रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि कोई भी यूनिवर्सिटी का पेपर हो तो आपको सही समय पे मिल सके और उसका बेनिफिट आप अपने एग्ज़ाम में प्राप्त कर पाएँ। नेक्स्ट आपका अथवा में न्यूमेरिकल है, आप सॉल्व आउट कर सकते हैं। जिनका न्यूमेरिकल अच्छा है मैं वीडियो सोर्सेज बता दूंगा, वहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका फोर यूनिट, जहां पे आपका पहला थ्योरेटिकल पोर्शन है और सेकंड आपका न्यूमेरिकल है। थ्योरी में आपका पूछा जाए जो किराया क्रय पद्धति होता है हमारा हायर परचेज सिस्टम, जो हायर परचेज सिस्टम होता है वो हमारा न्यूमेरिकल पोर्शन होता है, जहाँ का जहाँ से आपके हर साल एग्जाम में एक थ्योरी और एक न्यूमेरिकल पूछा जाता है, वो आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक बन सकता है। इसको आप रेड मार्क करके दे जाएं क्योंकि आपके एग्ज़ाम के लिए, आपके एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा अच्छा टॉपिक है। और जो है कह सकते हैं यहाँ से जो है थ्योरी और न्यूमेरिकल दो क्वेश्चन आपके श्योरिटी से आने के चांसेस 80 प्लस होते हैं, तो उस टॉपिक को इम्पोर्टेंस दें। और डिफिनीशन इसमें क्या पूछा गया है, जो हमारा किराया क्रय पद्धति होता है उसकी डिफिनीशन और उसके बारे में बताना है, और क्रेता विक्रेता की पुस्तकों में की जाने वाली प्रविष्टियों का वर्णन करना है। बस इतना क्वेश्चन था। ये आपका न्यूमेरिकल है, आप देख सकते हैं। मैं तीन पॉइंट के थ्रू आउट मैं आपको पूरी बुक का सोल्यूशन दूंगा। आपके पास कम टाइम है, कम समय में आप स्टडी कर पाएंगे, कुछ डायरेक्शन दूंगा। देखिए यूनिट फाइव, अभी तक मैंने चार यूनिट का डिस्कस किया जहां पे न्यूमेरिकल के साथ थ्योरी के पोर्शन सभी में मिले हैं। अब ये लेटेस्ट और नए पैटर्न्स के पेपर हैं। देखिए ऐसा हो सकता है कि आपकी यूनिवर्सिटियों में दो क्वेश्चन अथवा के साथ में न्यूमेरिकल ना मिले, लेकिन ऐसा बहुत ही कम चांसेस है, मिल भी सकता है, तो इसके लिए रेडी रहें। लेकिन इस पेपर में तो देखने को नहीं मिला कि न्यूमेरिकल दोनों में साथ में आया हो, अथवा में थ्योरी सब सब जो है यूनिट में देखने को मिला है। पहला क्वेश्चन है, very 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 most important question, एकीकरण से आशय, इसके उद्देश्य, लाभ, हानियाँ लिखिए। एग्जामिनर का one of the most important question होता है, क्योंकि एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए अमलगमेशन टॉपिक ही इम्पोर्टेंट है थ्योरेटिकल टॉपिक से, तो इसलिए इसको आप अच्छे से करके जाएं ताकि एग्जाम में प्रॉब्लम ना हो। फ्रेंड जो हमारी गुडविल होती है खाते से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल आएगा जो बहुत ही इजी आएगा, जिनके न्यूमेरिकल अच्छे हैं उसको ज़रूर करके जाएं ताकि न्यूमेरिकल का एक क्वेश्चन वहां से श्योर हंड्रेड परसेंट क्लियर कर सकें।
फ्रेंड्स, ये न्यूमेरिकल है। पूरे पेपर का पीडीएफ मैं अपने Telegram Channel में दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड करके न्यूमेरिकल लगाने की कोशिश करें। और जो जैसा कि आपने पूरे पाँचों यूनिट में थ्योरी के अथवा में सारे ऑप्शनल देखा, तो जिनके न्यूमेरिकल वीक हैं उनको डरने की बात नहीं है, आपके नंबर अच्छे आ जाएंगे। लेकिन आपको कुछ पॉइंट्स आउट तीन पॉइंट बताऊंगा जो कि पेड क्वालिटियों में बताया जाता है। फिर ही मैं इसीलिए यूट्यूब चैनल के थ्रू पेड जैसी तीन पॉइंट बताऊंगा जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी। मैंने फ्रेंड्स पाँच साल पेपरों का जब एनालिसिस किया फाइनेंस अकाउंटिंग यानी वित्तीय लेखांकन में, तो मैंने एक चीज़ देखा कि कहीं-कहीं ईयर में, ध्यान से सुनिएगा क्योंकि पाँच साल पेपरों का एनालिसिस करना एक थोड़ा लॉन्ग टाइम का पीरियड होता है, मतलब एक से दो घंटे लग जाते हैं एनालिसिस करने में। इसलिए आपके प्रति मैं ज़्यादा से ज़्यादा जो है चीज़ों को कम समय में एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इसलिए प्लीज़ जानकारी को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपको एग्ज़ाम में प्रॉब्लम हो सकती है। पहला पॉइंट है आपका, मैंने पूरे पाँच साल का फाइनेंस अकाउंटिंग का पेपर एनालिसिस किया तो वहाँ पे हमें देखने को मिला कि अधिकतर तीन से चार साल में ऐसा हुआ पेपर, ऑल यूनिवर्सिटियों की बात कर रहा हूँ, कि वहाँ पे थ्योरी के साथ न्यूमेरिकल आए थे। एक क्वेश्चन ऐसा था जहाँ पे न्यूमेरिकल दोनों पोर्शन में था, मतलब अथवा में थ्योरी नहीं मिली थी। और एक साल ऐसा था जहाँ पे दो, दो क्वेश्चन में ऐसा दो यूनिट में आपके साथ हुआ कि दोनों न्यूमेरिकल आया था, थ्योरी नहीं था। तो मतलब सेवेंटी परसेंट वहाँ से आप पेपर कर सकते हैं। अगर न्यूमेरिकल का वेटेज हुआ तो सिक्सटी परसेंट आप थ्योरेटिकल का वेटेज रख सकते हैं, नहीं तो इस पेपर में तो हंड्रेड परसेंट पूरा थ्योरी का वेटेज था, एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट जो है थ्योरी का वेटेज देखा गया है फाइनेंस अकाउंटिंग में। कभी-कभी एक दो साल में देखा गया कि जो है वहाँ पे सेवेंटी और सिक्सटी का वेटेज थ्योरी का था। तो आप ये कर सकते हैं कि एटी टू सेवेंटी का वेटेज आपका थ्योरी का होगा, बीस परसेंट ऐसी होगा जो आपका न्यूमेरिकल का वेटेज होगा, अथवा के साथ में बात कर रहा हूँ। तो ये पहला पॉइंट आउट क्लियर, जो डाउट थे आपको न्यूमेरिकल और थ्योरी को लेकर, जिनके न्यूमेरिकल वीक हैं, न्यूमेरिकल पढ़ना नहीं चाहते हैं, न्यूमेरिकल अच्छा नहीं लगता या आता नहीं, उनके पॉइंट क्लियर हैं। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये है फ्रेंड्स कि मैंने पूरे पाँच साल के प्रीवियस के एनालिसिस करने के बाद मैं आपको एक प्लेलिस्ट प्रोवाइड किया हूँ, जो आपको पेड क्लासेस में, कोचिंग में एक एक दो दो महीने पढ़ते हैं, कॉलेज में पूरी छः महीने पढ़ते हैं तो तैयारी जाके होती है, उनको मद्देनज़र रखते हुए पूरे बुक को उठा के पूरे five year previous year paper को एनालिसिस करके मैंने कुछ प्लेलिस्ट तैयार की है, जिसमें कुछ ही वीडियो आपके डेढ़ से डेढ़ से दो घंटे में लगभग सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे, जो कि आपके पूरे जो है छः महीने की स्टडी होगी, जो आपका जो है डेढ़ से दो घंटे में डिसाइड कर दी जाएंगी।
उसका लिंक भी मैं टेलीग्राम चैनल में भेज दे रहा हूँ। वो वीडियो अगर आप कर रहे लेंगे तो आपके थ्योरी पोर्शन हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएंगे। न्यूमेरिकल की बात किया जाए तो मैं रॉयल्टी अकाउंटिंग जहाँ से आपके ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन हर बार देखा जाएगा वो मैं डाल दे रहा हूँ, अथवा में मिलता है वो उसको करके आप आगे निकल सकते हैं। जिसके भी न्यूमेरिकल अच्छे हैं ब्रांच अकाउंटिंग और हायर परचेज कर सकते हैं, और जिनके न्यूमेरिकल नहीं अच्छे रॉयल्टी अकाउंटिंग यानी कि अधिकार शुल्क खाता कर लें, जिसका वीडियो Smart Study Tech एक एक घंटे का तीन क्लासेस हैं, आप उसको कर लेंगे, न्यूमेरिकल आपके अच्छे हो जाएंगे। वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। पूरी बुक का लगभग चालीस से पचास क्वेश्चन मैंने तीन वीडियो के थ्रू सॉल्व कराया है, प्लस उस तीन घंटे के वीडियो में मैंने पूरे वक्त बुक के जो है न्यूमेरिकल के साथ साथ थ्योरी भी रखने की कोशिश किया हूँ। फ्रेंड्स, उन सारी वीडियोस का लिंक मैं टेलीग्राम चैनल में दे दे रहा हूँ, जो कि आपको बिल्कुल फ्री में है, कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, जो आपको कम समय में स्टडी हो जाएंगे। उसको जाइए और टेलीग्राम चैनल में आप पर्सनल मैसेज कर देना मैम को, हमें मत करिएगा, मैम को मैसेज करिएगा, बोलिएगा फाइनेंस अकाउंटिंग के एक प्लेलिस्ट दे दीजिए जो फाइव ईयर पेपर पूछे गए हैं प्लस रॉयल्टी अकाउंटिंग के, ऐसे बोल देंगे तो वो आपको वीडियोज प्रोवाइड कर देंगे जिसको आप पढ़ के जा सकते हैं। तीसरा पॉइंट, आप प्रीवियस ईयर फाइव ईयर का Question Paper देख सकते हैं जो आपका ऑलरेडी उस प्लेलिस्ट में इंक्लूड है, कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। तीनों पॉइंट आउट आपके क्लियर हुए। लास्ट पॉइंट ध्यान से सुनिएगा, कोई भी क्वेश्चन आप स्किप करके मत आइएगा। जो भी क्वेश्चन Smart Study Tech के द्वारा प्लेलिस्ट प्रोवाइड की गई है वहीं से सारे क्वेश्चन आपको आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो इसलिए कोई भी जानकारी को जो भी स्टूडेंट स्किप नहीं किया होगा वो श्योर हंड्रेड परसेंट अपने एग्जाम में एटी प्लस फाइनेंस अकाउंटिंग में कर पाएगा। उस प्लेलिस्ट को अच्छे से कवर करिए, उनके आए हुए सारे क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ने की कोशिश करें, जो जो बातों को मैं बोलने की कोशिश किया हूँ वीडियो में उसको फॉलो करने की कोशिश करें। पक्का हंड्रेड परसेंट बहुत ही कम समय में आप फाइनेंस अकाउंटिंग में अच्छे स्कोर कर पाएँ। मैं खुद ही एटी फाइव स्कोर किया हूँ, तो मैं आपको एटी तक तो स्कोर खूब आराम से करने का चैलेंज करता हूँ अपने वीडियो के थ्रू। जाइए और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम ज्वाइन करके वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि जो स्टूडेंट इस चैनल के साथ कोई भी हेल्प होती है या आपको जानकारी मिलती है तो आपके द्वारा Smart Study Tech जो अपना मेहनत एफर्ट देता है उसके लिए आप एक प्यारा सा फीडबैक कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर दें, ताकि जिससे हमें मोटिवेट हो सके और आपको इसी तरह फ्री में वीडियोस अच्छी जानकारी देता रहूं bcom से रिलेटेड।